नमस्कार साथियों, कैसे हो आप सभी। अपना टॉपिक चल रहा है Paryavarn adhyayan से संबंधित है, मृदा प्रदूषण की आज अपन बात करेंगे। अपन Paryavarn adhyayan से संबंधित टॉपिक पढ़ रहे हैं प्रदूषण। आज मृदा प्रदूषण के बारे में अपन समझेंगे साथियों। सर्वप्रथम अपन समझेंगे भाई मृदा शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई। तो जो अंग्रेजी में मृदा को कहते हैं सोइल, हम सभी को पता है सोइल अंग्रेजी में कहा जाता है। सोइल शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के सोलम से हुई है। लैटिन भाषा का एक शब्द आता है सोलम। सोलम शब्द से सोइल शब्द की उत्पत्ति हुई है साथियों। और जो सोइल है उसे हिंदी में मृदा कहते हैं, इंग्लिश में सोइल कहते हैं। इंग्लिश के सोइल की उत्पत्ति लैटिन भाषा के सोलम शब्द से हुई है। मृदा भूपरिपट्टी के ऊपर अर्धसंगठित कार्बनिक व अकार्बनिक पदार्थों का ढेर है। सीधी बात है, आपसे पूछ लिया जाए कि भाई मृदा क्या है, आपकी नज़र में जो मृदा है वो क्या है, जो सोइल है, जो मिट्टी है वो क्या है, तो वो मृदा भूपरिपट्टी के ऊपर अर्धसंगठित कार्बनिक व अकार्बनिक पदार्थों का क्या है, ढेर होती है मृदा। मृदा अर्धसंगठित कार्बनिक व अकार्बनिक पदार्थों का ढेर होती है। मृदा शब्द की उत्पत्ति इंग्लिश भाषा के सोइल शब्द से हुई है। सोइल शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के सोलम से हुई है साथियों। यहाँ तक आपको समझ में आया, आगे चलते हैं। मृदा का निर्माण पांच तत्वों से होता है। मेन बात है, मृदा में अगर ये पांच तत्व हैं तो एक अच्छी मृदा मानी जाएगी। कौन कौन से पांच तत्व? खनिज पदार्थ, मृदा जल, सूक्ष्म जीव, कार्बनिक पदार्थ और मृदा वायु। साथियों, मृदा में अगर ये पांच तत्व हैं, इन पांच तत्वों से मिलकर मृदा का निर्माण हुआ है। और एक सर्वश्रेष्ठ मृदा, एक अच्छी मृदा हो तो उसमें अच्छी सोइल हो, उसमें ये पांच तत्व होने आवश्यक हैं। खनिज पदार्थ, मृदा जल, सूक्ष्म जीव, कार्बनिक पदार्थ और मृदा वायु। साथियों, यहाँ तक आप सभी को समझ में आया होगा, उम्मीद करता हूँ। अब देखिए जो अपना टॉपिक है मृदा प्रदूषण। मृदा प्रदूषण क्या है, मृदा प्रदूषण का शाब्दिक अर्थ क्या है, इस बारे में अपन जानेंगे। भूमि के भौतिक, रासायनिक, जैविक गुणों में ऐसा कोई अवांछित परिवर्तन जिसका प्रभाव मनुष्य एवं अन्य जीवों पर पड़े या भूमि के प्राकृतिक गुणवत्ता तथा उपयोगिता नष्ट हो जाती है, उसे मृदा प्रदूषण कहते हैं। मृदा प्रदूषण में जब मृदा प्रदूषण किसे कहेंगे? जब मृदा में कोई रासायनिक जैविक गुणों में, जो मृदा के रासायनिक और जैविक गुण हैं साथियों, उसमें एक ऐसा अवांछित परिवर्तन हो, ऐसा परिवर्तन हो जो मनुष्य जीवों और भूमि प्राकृतिक गुणवत्ता और उपयोगिता को नष्ट करता हो, उसे मृदा प्रदूषण कहेंगे। यानी कि मृदा में, आसान भाषा में समझे तो मृदा में कोई ऐसे तत्व मिला दिए जाए जिससे कि जो उसकी गुणवत्ता है वो कमज़ोर पड़े, उसे मृदा प्रदूषण कहेंगे साथियों। यहाँ तक आप सभी को समझ में आया। अब भाई ऐसे तत्व कौन कौन से हैं, किस कारण से मृदा प्रदूषण होता है, ये सभी बातें अपन समझेंगे। अपन ने यहाँ पे समझा भाई मृदा में अगर कोई ऐसे रासायनिक जैविक अवांछित उनके रासायनिक गुणों के साथ जैविक गुणों के साथ कोई ऐसा परिवर्तन हो जाए, वो परिवर्तन करता कौन है, इस बात को अपन समझेंगे। तो समझते हैं साथियों मृदा प्रदूषण के कारण क्या-क्या हैं। सबसे पहला कारण है कृषि द्वारा मृदा प्रदूषण होना। अब आप कहोगे कृषि द्वारा मृदा प्रदूषण कैसे? तो जो बढ़ती जनसंख्या है, इस समय लगातार अपनी जनसंख्या बढ़ती जा रही है। बढ़ती जनसंख्या के खाद्यान्न संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति की दृष्टि से गहन कृषि, गहन कृषि द्वारा अन्न उत्पादन पर जोर दिया जा रहा है। गहन कृषि क्या होती है साथियों? गहन कृषि होती है कीटनाशकों का दबाकर प्रयोग लेना, बहुत ही ज़्यादा कीटनाशकों का प्रयोग लेना, ज़्यादा ऐसे रासायनिक तत्वों का प्रयोग लेना और जो साइंटिफिक प्रयोग होते हैं उन पर आधारित कृषि करना, थोड़ी सी जगह में ज़्यादा कृषि करना, बार बार एक ही फसल उगाना, ये सभी क्या है? ये सभी बढ़ती जनसंख्या को देखकर खाद्यान्न संबंधी आवश्यकताओं को पूर्ति करने के लिए किया जाता है और ये सभी मृदा प्रदूषण के कारणों में आते हैं साथियों। भाई अपन लगातार फसल, एक ही एक फसल अगर खेती करेंगे तो जो मृदा की गुणवत्ता है उसमें हमेशा कमी आती है। इसीलिए तो फसल चक्र, फसल चक्र कहते हैं। फसल चक्र कौन सा होता है? बदल बदल के खेती करना फसल चक्र कहलाता है। इसीलिए तो मृदा की गुणवत्ता सही रखने के लिए फसल चक्र का प्रयोग किया जाता है साथियों।
तो कृषि द्वारा मृदा प्रदूषण कैसे होगा? बढ़ती जनसंख्या के खाद्यान्न संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति की दृष्टि से गहन कृषि द्वारा अन्न उत्पादन पर जोर दिया जा रहा है, उसके कारण क्या हो रही है? मृदा प्रदूषित हो रही है। आगे देखिए भूक्षरण। साथियों, भूक्षरण क्या होता है? मृदा का क्षरण होना, यानी मृदा नष्ट होना। भूक्षरण द्वारा कृषि क्षेत्रों की ऊपरी सतह की मिट्टी कुछ ही वर्षों में समाप्त हो जाती है। वह भूक्षरण, ये जो भूक्षरण है साथियों, ये मृदा का भयानक शत्रु इसे कहा जाता है। और भूक्षरण मृदा का क्या है? भयानक शत्रु है। भूक्षरण द्वारा कृषि क्षेत्रों की जो ऊपरी सतह है, ऊपरी सतह की क्या है? मिट्टी कुछ ही वर्षों में समाप्त हो जाती है। समाप्त हो जाने से क्या होगा साथियों? जो कृषि के लिए उपयोग जो मिट्टी है वो उसमें कमी आएगी, उसमें कमी आएगी। देखो एक तथ्य है साथियों, जब जो छः सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर जो मृदा होती है, छः सेंटीमीटर जो मृदा होती है, छः सेंटीमीटर मिट्टी की जो परत होती है, उसके निर्माण में लगभग चौबीस सौ वर्ष लग जाते हैं। जो छः सेंटीमीटर की मृदा परत होती है उसके निर्माण में चौबीस सौ वर्ष लग जाते हैं। अब आप सोचिए छः सेंटीमीटर मृदा बनने में चौबीस सौ क्या लग जाते हैं? वर्ष लग जाते हैं। और भूक्षरण अगर होता है, मृदा का अगर भूक्षरण होता है तो इससे क्या है? इससे जो ऊपरी जो मृदा है, जो गुणव-, गुणवत्ता मृदा है, जो गुणों से भरीपूर्ण भरी हुई मृदा है, उसमें कमी आ जाएगी। तो भूक्षरण द्वारा मृदा प्रदूषण साथियों। आगे चलते हैं, कीटनाशक और कृत्रिम उर्वरकों के द्वारा। कीटनाशक तथा रासायनिक खाद है जो फसल उत्पादन में वृद्धि में सहयोग देती है। जो कीटनाशक और रासायनिक जो खाद होती है साथियों, वो अधिक से अधिक फसल उगाने में, वृद्धि में सहयोग देती है, लेकिन धीरे-धीरे मृदा में जमाव से इनकी वृद्धि होने लगती है, जिससे सूक्ष्म जीवों का विनाश होता है तथा मृदा तापमान में वृद्धि से मृदा की गुणवत्ता नष्ट होने लगती है। साथियों साथियों हम जब ज़्यादा फसल उगाने के लालच में ज़्यादा कीटनाशकों का हम प्रयोग करेंगे, कृत्रिम उर्वरकों का प्रयोग करेंगे, तो क्या होगा? धीरे धीरे जाकर ये मिट्टी में जमने लग जाते हैं, मिट्टी में इनका जमाव हो जाता है। जब इनका मिट्टी में जमाव होता है तो मिट्टी में का तापमान बढ़ता है। तापमान बढ़ने से जो मिट्टी में सूक्ष्म जीव हैं, जो सूक्ष्म जीव जो मृदा को, जो मृदा की गुणवत्ता को बढ़ाते हैं, वो मरने लग जाते हैं। धीरे धीरे सूक्ष्म जीवों का विनाश होने लग जाता है और जो उसकी गुणवत्ता है वो नष्ट होने लग जाती है, मृदा की गुणवत्ता नष्ट होने लग जाती है। तो कीटनाशक और कृत्रिम उर्वरकों के द्वारा भी हम मृदा प्रदूषण के ये कारण है साथियों। आगे देखिए, घरेलू तथा औद्योगिक अपशिष्टों के कारण। घरेलू तथा औद्योगिक अपशिष्ट क्या, ये सभी आप जानते हैं। जो घरों से निकले हुआ जो प्लास्टिक होता है साथियों, जो घरों से निकला हुआ जो कागज होता है, शीशा होता है फैक्ट्रियों से निकला हुआ, तांबा होता है, पारा होता है, ये सभी मृदा में मिलकर मृदा को दूषित करते हैं साथियों। जो प्लास्टिक होती है वो कभी भी गलती नहीं है, वो मृदा की गुणवत्ता को धीरे धीरे करके नष्ट करती जाती है। शीशा हो गया, तांबा हो गया, पारा हो गया, ये सभी मृदा की गुणवत्ता को नष्ट करते हैं। ये सबसे बड़ा कारण है घरेलू तथा औद्योगिक अपशिष्टों के कारण भी मृदा प्रदूषण होता है। आगे देखिए, वनोन्मूलन द्वारा। वनोन्मूलन क्या होता है ये समझिए। सर्वप्रथम वन मृदा निर्माण में जैविक तत्व प्रदान करने का कार्य करते हैं और भूक्षरण को नियंत्रित करते हैं। साथियों, भूक्षरण जब अपने ने पढ़ा तो जो वन होते हैं, पेड़ होते हैं, जहाँ पर पेड़ अधिक होंगे वहाँ पे मृदा मिट्टी एक स्थान से उड़कर बहकर दूसरे स्थान पर नहीं जाएगी, वहाँ दूसरे स्थान पर नहीं जाएगी तो उस स्थान से भूक्षरण नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि वहाँ पे पेड़ ज़्यादा हैं। तो जो पेड़ होते हैं, जो वन होते हैं, वो भूक्षरण को भी नियंत्रित करते हैं और मृदा में जैविक तत्व प्रदान करने का कार्य करते हैं। जिन क्षेत्रों में वनों का विनाश बड़े स्तर पर हुआ है वहाँ की मृदा में जैविक गुण समाप्त होते जा रहे हैं। जहाँ पे वन नहीं है वहाँ की मृदा में जैविक गुण नहीं होते, वहाँ पे फसल आसानी से नहीं उग पाती साथियों। और जो वन है वो भूक्षरण को भी नियंत्रित करते हैं। आगे देखिए, अधिक सिंचाई द्वारा, अधिक सिंचाई द्वारा कृषि में सिंचाई का अधिक महत्व है, परंतु ज़्यादा सिंचाई मृदा को हानि पहुंचा रही है, ये आप सभी को पता है। अधिक सिंचाई होगी तो मृदा कीचड़ हो कीचड़ हो जाएगा, मिट्टी में कीचड़ हो जाएगा तो उसके जो जैविक गुण हैं, उसके जो रासायनिक गुण हैं वो मरने लग जाएंगे और मृदा कमज़ोर हो जाएगी, मृदा में मृदा में उपयोगिता नहीं रहेगी। तो ये क्या है, अधिक सिंचाई के द्वारा भी हम मृदा प्रदूषण कर रहे हैं साथियों। मरुस्थलीकरण, मरुस्थलीकरण क्या होता है आप समझिए। मरुस्थलों की जो रेत है वो उड़कर जाती है हवा के द्वारा मरुस्थल की रेत हल्की होती है, उड़कर दूसरे स्थान पर चली जाती है, जहाँ पे उर्वरक भूमि है, एक उपजाऊ भूमि है, वहाँ पर जाकर वो बिछ जाती है, उसे हम मरुस्थलीकरण कहते हैं। उससे जो उर्वरक भूमि है वो भी प्रभावित होती है साथियों। ये सभी मृदा प्रदूषण के कारण हैं। ये अभी अपन सभी मृदा प्रदूषण के कारण आज समझ लिए। और मृदा क्या होती है, मृदा सोइल शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई, ये सभी बातें अपन ने की। मृदा में पांच तत्वों के बारे में अपन ने बात की। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। कल इस टॉपिक को अपन समाप्त कर देंगे। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद साथी।